हाउ रूफिक्स सैमसंग 810S इंकामिंग कॉल वोल्यम प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का दिकराच योटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है incoming call volume problem solved कैसे कर सकते हैं कई बार दोस्तों क्या होते है incoming call volume बहुती ज़्यादा लो होते हैं या फिर आच्छे से नहीं आते हैं आप तक ठीक है या फिर किसी भी तरीके का incoming call volume problem हो सकते हैं तो अगर दोस्तों आपको यहां प्रब्लेम solve करना है तो इस वीडियो को अंतक देखे जो भी मैं आपको solution बताऊंगा उसको follow करे आपका problem definitely solve हो जाएगा ठीक है incoming call के incoming call volume के related कुछ भी problem है तो आप इस वीडियो को पूरा जरू देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप online पैसा कामाना चाते है तो वीडियो स्क्रिप्शन पर आपको link मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते इंकामिंग कॉल वोल्यम प्रोब्लेम हो रहा है तो आप सबसे पहले क्या कीजिए मोबाइल को रिश्टार्ट करके देखें एंदेंट चेक किजे कि आपको जो problem होता है यह नहीं होता है अगर फिर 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 प्रोल्यम पर तो जब कॉल कर रहे होता है तब आप अपने वोल्यम को इंक्रीश कीजिए इससे भी दूस्तों आपको जो है वोल्यम लाडर सुनाई देगा ठीक है जब कॉल क कर रहे होते तब आपको और व ありम पर सबस्क्राइब करना होता है अगर को और एप यह दिर ओर यह तो आप से इसक्रीश कर सकते हैं तो नेक्स्ट पर जाते हैं नेक्स्ट पर दोस्तों आपको क्या करना है स्क्रोल डाउन करना है ठीक है एपस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जो है आ जाना है और आपको सेर्च करना है फोन सर्विस तो यह रहा दोस्तो फोन सर्व क् Loud york Marriage यहा तो फोन सर्विस में जाएं इस्टोरेज कुद उम्हें किजिए इस तोरेज पर क्लिक करने की बाद के पर बाद क्लिक कर दिजेए डेटा क्लियर हो जाएगा डेटा क्लियर होने के बाद fare पर competitions आप allow कर लीजे। उसके बाद दोस्तों आपको भे करना है बेच करने की बाद आप को जोनाod जैनेरल मेंचब Inner पे एंड देन्ड आपको क्लिक करना है रिसेट और उसके बाद जाना है रिसेट खयो डा little setting ड्रयल समें तोZum को सेलेक करें और यहान पर रिसेट पर क्लिक कर दीजिए ठीक है रिसेट पर दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको पासवर्ड पूछा जाएगा मोबाइल पासवर्ड बर दीजिए मोबाइल पासवर्ड बरने के बाद आप बेग कीजिए मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए सारे एप्लिकेशन को क्ल प्रव्लेम्स हो चुका होगा अगर प्रव्लेम्स सुल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर आपको अभी प्रॉब्लम्स आ रहा है तो जाए सेटिंग पर एक बार मोबाइल नेट्रोक कनेक्शन को स्वीच करने की कोशिश करें ठीक है कि नेट्रों कि हाँ पर स्वीच कीजिए जैसे की तूजी पर करने तूजी काम नहीं कर रहा है तूजी तूजी के बार फोड़ी ठीक एससे नेट्रोंक रिफ्रेश होते हैं सारे साथ एक्स पॉइंट नेम पर जाईए ठीक आपकी एपिए सेटिंग और उसको भी एक बार र तो यहाँ पर इसेट करने के लिए wonder पर क्लिक करना है औरiche observe टो डिफर्व wichtiger किया आपको Reset कर देने unable करने के बादocy आप यहाँ पे बेक करए बेक करने के बाद दोस्तों चेक करके देखे कि incoming call programaral comments वाएं अगर स्थोंफों जाता है ठीक है अगर नहीं तो सौफ़ेर अपडेट कीजिए ठीक है सौफ़ेर अपडेट कीजिए सौफ़ेर अपडेट करने के बाद आपका incoming call problem incoming call volume का अगर problem रहेगा तो definitely और 100% यहाँ पे fixed हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आप अपने incoming call volume problem solve कर सकते हैं सौफ़ेर को अपडेट जरू से किजिएगा वाई इनी चांज सौफ़ेर अपडेट करने के बाद भी काम नहीं कर रहे तो जेनरल management पर जाएए और reset पर क्लिक करके आपको factory data reset करना है और सारे data जो है यहाँ पर खोने का दर रहते हैं ठीक है तो आप सफ़ेर अपडेट तो की सले यहाँ पर solution करें अगर फिर भी problem आ रहा है तो हो सकते हैं जो भी बंद आपको call कर रहे हैं उसमें माइक का problem हो सकते हैं माइक का problem हो सकते हैं उसके वज़ेसे आपको call अच्छे से सुनाएं नहीं दे रहा हो या फिर आप किसी technician के मदद ले सकते हैं वह भी आपको प्रोब्लिम जोई सॉल्फ करके देगा अगर मोबाइल वेरेंटी पर तो आप सर्वेसेंटर जा सकते हैं फ्री में सॉल्फ हो जागा प्रोब्लिम तो यह सारे चीज़ आप य थार नहीं थे